तो आज की वीडियो है about the faces of cell cycle तो जो ये डाइग्राम है ये मैंने biology 11th की chapter cell cycle and cell division से लिया है तो इस वीडियो में मैं mainly जो दो faces and cell cycle की उसके बारे में discuss करूँगी तो जो cell cycle होती है उसमें में लिए दो faces होते हैं interface and mitotic face तो जो यहाँ पे आप देख रहे हैं G1, S, G2 ये होता है interface and ये जो purple shades में दिया है ये है mitotic face तो ये M face and बाकी interface इन दोनों के अलावा एक और face होती है जिसे हम कहते हैं G naught face now suppose हमारी body में कुछ cells होते हैं जैसे hurt cells हो गया तो जो hurt cells होते हैं वो divide नहीं करते तो क्यों नहीं divide करते क्योंकि वो cells हैं वो एक ऐसे stage में enter कर गए हैं जिस वज़े से cell divide नहीं होगा तो उस stage को हम कहेंगे G naught stage अब suppose हमारे cells में कोई injury होती है तो cell divide होना बहुत जरूरी है उस time पे तो जब cell divide होगा तो उसको एक signal मिलेगा जैसे ही cell को signal मिलता है cell divide होना शुरू कर देता है suppose हमारे body में किसी भी एक cell को signal मिला कि उसे divide करना है तो वो G naught stage से exit करेगा और G1 stage में आ जाएगा तो जैसे ही cell G1 face में enter करता है उसे signal मिल जाता है कि अब cell को divide करना है तो सबसे पहले G1 face की बात करते है तो ये एक interface का सबसे पहला stage है तो interface में G1 face, synthesis face and G2 face होते हैं जब suppose ये एक cell है अब ये G1 face में enter किया है तो G1 face में क्या होता है? cell होता है वो size में increase करेगा तो G1 face में cell metabolically active हो जाता है metabolically active हो जाता है क्योंकि वो खुद को prepare कर रहा है cell division के लिए तो cell grow करेगा, continuously grow करेगा and इस face में enzymes synthesized which are required in synthesis face तो इस face में वो enzymes released होंगी जो कि हमें synthesis face में चाहिए तो synthesis face में enter करने से पहले cell क्या करेगा? वो enzyme produce करना शुरू कर देगा G1 face में ही तो देखे इस तरीके से cell है जो वो size में increase हो जाता है उसके बाद synthesis face तो cell जब synthesis phase में enter करता है तो यहाँ पर important चीज़े होती है सबसे पहले DNA replicates and doubles in the nucleus तो inside the nucleus क्या होगा? जो DNA होता है वो double हो जाएगा replication होगा तो एक DNA convert हो जाएगा दो DNA में तो इसमें DNA doubles हो गया लेकिन chromosome में कोई increase नहीं होगा chromosome number में कोई increase नहीं होगा क्योंकि अभी तो DNA normally chromatin form में है अभी condensed नहीं हुआ है तो हम नहीं कह सकते कि chromosome number भी double हो गया तो only DNA get doubles and chromosome number remains same then centrioles भी duplicate हो जाते हैं centrioles हमें चाहिए आगे cell division में तो इस synthesis phase में ही centrioles भी duplicates हो जाते हैं cytoplasm में तो synthesis phase में nucleus के अंदर तो जो DNA है वो double हो जाता है और जो cytoplasm है उसमें centrioles double हो जाते हैं तो ये synthesis phase है अब synthesis phase से वो enter होगा G2 phase में G2 phase में क्या होता है mainly cytoplasmic organelles double हो जाते हैं अब suppose अगर हम एक cell को डिवाइड कर रहे हैं यहां पे और हमें एक cell को डिवाइड करके दो cell बनाने हैं जैसे देखिए यहां पे सब डिवाइड होके यहां पे लास्ट में दो cell बन जाता है अब जब दो cell बनेंगे तो जो cytoplasmic organelles हैं वो भी तो उनको डिवाइड करना पड़ेगा ताकि जो नया cell है उसमें cytoplasmic organelles आ सके तो G2 phase में cytoplasmic organelles double हो जाएंगे अब जीटू phase में सिर्फ यह होगा कि वो cytoplasmic organelles को double करेगा तो G2 phase में organelles double हो जाते हैं इसी phase में prepare हो जाता है कि अब वो माइटूटिक phase में enter कर जाएं माइटूटिक phase में मेंली चार phase होते हैं प्रोफेस, मेटाफेस, एनाफेस एन्टीलोफेस आप इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं PMAT प्रोफेस, मेटाफेस, एनाफेस एन्टीलोफेस इस phase में अलग-अलग process होते हैं cell division के तो इस माइटूटिक phase को मैं detail में discuss करूँगी अपनी next video में जब माइटूटिक phase में सब divide हो जाता है स्क्रोमोजोम्स, एक्सेक्टरा लास्ट में nucleus divide हो जाता है जिसको हम कहते हैं karyokinesis और फिर उसके बाद cytokinesis आता है तो karyokinesis होता है nucleus division और cytokinesis होगा जिसको हम कहते हैं cell division cell divide हो गया तो देखिए दो cell बन गए हैं तो यह जो पूरी cycle cell division की है इसको हम कहते हैं faces of cell cycle जिसमें interface होता है mitotic face होता है और एक genote face होता है इसको हम faces of cell cycle में नहीं कहेंगे division में नहीं कहेंगे क्योंकि इसका division में इतना कोई role नहीं है तो बठा faces of cell cycle में इसको include करेंगे तो genote face, interface and mitotic face तो ये पूरी इस तरीके से cell division होता है तो अगर आपो ये वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe for more such videos Thank you